कल जब मनीष कश्यप कहते हैं कि जिस दिन हम सरकार बनाएंगे उस दिन बताएंगे कि सरकार कैसे चलती है, तब इसके बाद मनीष कश्यप का वो वीडियो सोशल मीडिया पर उनके समर्थक यह कहकर शेयर करते हैं कि देखिए शेर अभी दहाड़ना नहीं भूला है। मनीष कश्यप जब अदालत में पेशी के लिए आते हैं तब वो जो टी शर्ट पहनते हैं उस टी शर्ट पर लिखा गया होता है कि जैसे बूझा हुआ दिया रोशनी नहीं देता, वैसे ही बुज्जिल लोग शांति नहीं लाते। अब संदेश किसके लिए था तो आप समझ चुके होंगे। मनीष कश्यप वहां पर जब खुले तौर पर कहते हैं कि सरकार हमारी जब जब आएगी तब हम बता देंगे कि सरकार कैसे चलती है, तब वो बात किसके लिए थी आप इस बात को भी जानते होंगे। और इसी पर आगे हम चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे कि क्या वाकई मनीष कश्यप का जुर्म इतना बड़ा था कि मनीष कश्यप के जुर्म के आगे किसी दूसरे का जुर्म कुछ भी नहीं। मनीष कश्यप का जुर्म इतना बड़ा था कि उनके ऊपर एनएसए लगवाकर लगातार जेल में रखा जाए। बाकी आगे बातचीत करने से पहले हमारा परिचय और नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। मनीष कश्यप बार बार कहते हैं, वो हर बार कहते हैं, उनके वकील कहते हैं, अदालत में दलील देते हैं, वह कहते हैं कि मनीष कश्यप ने तमिलनाडु में मजदूरों का मुद्दा उठाया। हम मान लेते हैं कि मनीष कश्यप ने वहां पर गलत खबर फैला दी, लेकिन बड़े-बड़े नेताओं ने जो ट्वीट किया, बड़े-बड़े अखबारों ने जो इसके बारे में छापा, बड़े-बड़े अखबारों ने अपने रिपोर्ट में छापा कि मजदूरों के परिवारों से हमारा रिपोर्टर मिलकर आया है और वो जो बात करके आया है हम उसको छाप रहे हैं। उसमें कहा गया कि वहां पर भाषा के आधार पर लोगों को पीटा जा रहा है। अब सवाल वही उठता है कि क्या वाकई उन तमाम बड़े अखबारों पर यह कार्रवाई हुई? क्या उन तमाम नेताओं पर कार्रवाई हुई? उन तमाम अखबारों नेताओं पर कार्रवाई नहीं हुई, कार्रवाई मनीष कश्यप पर हुई। अब मनीष कश्यप कल अदालत में पेशी के लिए आते हैं, वहां पर आकर वो एक बात कहते हैं, वह कहते हैं कि जिस दिन हमारी सरकार आएगी उस दिन बता देंगे, उस दिन बता देंगे कि सरकार कैसे चलती है। मनीष कश्यप के कहने का सीधा सा मतलब होता है कि आज नहीं तो कल उनको विश्वास है अपने आप पर कि हम सरकार बनाएंगे और जब हम सरकार बनाएंगे, हम सत्ता में आएंगे, तब उस दिन बताएंगे कि सरकार वाकई में कैसे चलती है। अब मनीष कश्यप ने जो कहा उसको सीधे तौर पर तेजस्वी यादव से जोड़ा गया।
कहा गया कि यह तो सीधा चैलेंज तेजस्वी यादव के लिए था। मनीष कश्यप ने एक और बात बोल दिया कि हम चारा चोर के बेटा नहीं है, और चारा चोर के बेटा का कहने का सीधा सा मतलब तेजस्वी यादव से था, क्योंकि लालू प्रसाद यादव चारा घोटाले में आरोपी सिद्ध हो चुके हैं, वो जेल गए थे, जेल से बेल पर छूट कर आए हैं, मतलब कि उन्होंने चारा घोटाला किया था, यह अदालत मान चुका है और यह सिद्ध हो चुका है। और मनीष कश्यप इसी बात को कहते हैं कि हम चारा चोर के बेटा नहीं है कि डर जाएंगे। और मनीष कश्यप जब चैलेंज देते हुए कहते हैं कि जिस दिन हमारी सरकार आएगी उस दिन बता देंगे कि सरकार कैसे चलती है, तब चर्चा चलती है कि तेजस्वी यादव के कारण ही मनीष कश्यप को यह दिन देखना पड़ा और मनीष कश्यप तेजस्वी यादव को अब भी खुला चैलेंज दे रहे। अब तेजस्वी यादव के कारण जेल क्यों जाना पड़ा, तो जो कहानियां कही जाती हैं उसमें से सबसे प्रचलित कहानी है कि मनीष कश्यप ने तेजस्वी यादव को कह दिया कि तुम्हारी सरकार को गिराकर दिखा देंगे, और तेजस्वी यादव ने इस बात को अपने दिल पर ले लिया। कहा जाता है कि उसी के बाद से तेजस्वी यादव ने निर्देश दिया कि मनीष कश्यप के ऊपर कार्रवाई तो होनी ही चाहिए, और उसके बाद मनीष कश्यप के ऊपर कार्रवाई हुई और कार्रवाई हुई जिसका नतीजा, जिसका परिणाम आज तक आप देख रहे हैं। लेकिन फिलहाल कल लगभग कई महीनों के बाद मनीष कश्यप ने कुछ ऐसा बोला जो सीधे तौर पर तेजस्वी यादव को चैलेंज कर रहा हो, जो सीधे उप मुख्यमंत्री को चैलेंज कर रहा हो, राज्य के डिप्टी सीएम को चैलेंज कर रहा हो और कह रहा हो कि आपके पिता चारा चोर हैं और हमारे पिता चारा चोर नहीं बल्कि फौजी हैं, हम आपके तरह डरेंगे नहीं। फिलहाल मनीष कश्यप का वीडियो वायरल हुआ है तो मनीष कश्यप की फिर से जबरदस्त चर्चा हो रही है, तमाम चीजों पर बातचीत चल रही है। कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादव के कारण ही मनीष कश्यप जेल गए और अभी भी मनीष कश्यप तेजस्वी यादव को खुला चैलेंज कर रहे हैं। जो समर्थक हैं वो कह रहे हैं कि आज नहीं तो कल मनीष कश्यप जेल से बाहर निकलेगा और जब मनीष कश्यप जेल से बाहर निकलेगा तब पता चलेगा कि वाकई में क्रांति क्या होती है। फिलहाल हमने कल जो कुछ हुआ और सबसे महत्वपूर्ण सरकार वाली बात कि हम सरकार बनाएंगे तो बताएंगे कि सरकार कैसे चलती है, वो सीधे तौर पर तेजस्वी को चैलेंज था। वो तमाम कहानी आप तक हमने पहुंचा दी। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।